बीजेपी की सीनियर लीडर मीनाक्षी लेखी जी हमारे साथ हैं और आज राफेल के मुद्दे पर आप आई हैं वाराणसी में, क्या है? कांग्रेस तो लगातार हमलावर है कि मोदी सरकार ने झूठ बोला है सुप्रीम कोर्ट में।
मोदी सरकार मतलब जो लोग सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी आरोप लगा सकते हैं, इनके ऊपर तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होना चाहिए। और इनको बहुत एक्सपीरियंस है चोरी चकारी करने का, इसीलिए इस भाषा का प्रयोग हो रहा है। जो खुद भ्रष्ट हो उनको भ्रष्टाचारी दिखाई देता है। और मैंने एक उक्ति का इस्तेमाल किया था जिसमें सावन के अंधे को हरा ही दिखाई देता है। जिनका इतिहास भ्रष्टाचार का हो उन्हें भ्रष्टाचारी दिखाई देता है। जीप स्कैंडल से लेके बॉफर्स तक और अब ऑगस्टा वेस्टलैंड तक, तो उनको लगता ही नहीं कि डिफेंस डील बिना भ्रष्टाचार के भी हो सकती है।
उनका तो कहना है गांधी परिवार की तरफ से जो चीजें थी एकदम पारदर्शी थी, लेकिन मोदी सरकार लगातार झूठ पे झूठ बोले जा रही है।
क्रिश्चियन माइकल उस पारदर्शिता का हिस्सा है और कोथरोकी भी उसी पारदर्शिता का हिस्सा है।
फिलहाल मैम, राम मंदिर का मुद्दा जो है उसको लेकर क्या बीजेपी का स्टैंड होने वाला? शीतकालीन सत्र चल रहा है, कुछ तो पता होना चाहिए।
बताएंगे आप। मेरे को नहीं।
फिलहाल मीनाक्षी जी का कहना है कि राफेल डील को लेकर कांग्रेस लगातार झूठ बोल रही है, उनकी तरफ से जो चीजें हो रही हैं वो पारदर्शी नहीं है और बीजेपी अपनी तरफ से सारी चीजें साफ कर रही है। गोपाल मिश्र, ETV Varanasi.